यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो, यहाँ पे Aadhaar demography update. Aadhaar demography update में आपका अपडेट क्या-क्या होता है, तो आपका नाम अपडेट होता है, डेट ऑफ बर्थ अपडेट होता है, मोबाइल नंबर अपडेट होती है, ईमेल आईडी अपडेट होती है और भी बहुत सारे जो अपडेट का काम होता है वो अपडेट आप यहाँ पे आधार डेमोग्राफी अपडेट में कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे जब दोस्तों आप देखिएगा कि क्लाइंट ऑपरेटर आईडी, सिर्फ आपको एक आईडी ही लेना है और उसी आईडी से आधार कार्ड में अपडेट का काम आप कर सकते हैं। और अभी सबसे ज़्यादा जो काम हो रहा है वो अपडेट का ही हो रहा है। जैसे कि नया आधार कार्ड कितने लोगों का है, ज़्यादा लोगों का भी नहीं है, नया आधार कार्ड ज़्यादा लोग बनाते भी नहीं है, लेकिन अगर वही आप अपडेट का काम करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग आपकी दुकान पे आएंगे और आधार कार्ड में अपडेट करवाएंगे और ज़्यादा कोई चार्ज भी नहीं है। चार्ज भी यहाँ पे देखेंगे तो पे फिफ्टी रुपीज़, यहाँ पे आप देख सकते हैं पे फिफ्टी रुपीज़, मतलब यहाँ पे फिफ्टी रुपये में भी आपको कमीशन मिल जाता है। ठीक है, मतलब कि चालीस रुपये के करीब में आपको यहाँ पे लगता है और चालीस रुपये में आधार कार्ड में अपडेट कर सकते हैं। जैसे कि नाम अपडेट कर सकते हैं, ईमेल आईडी अपडेट कर सकते हैं, मोबाइल नंबर अपडेट कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पे पापा का नाम, एड्रेस, ये सब कुछ अपडेट आप यहाँ पे सिर्फ चालीस रुपये में कर सकते हैं। ठीक है, तो ये है सीएससी से अगर आप आधार सेंटर खोलेंगे तब आपको यहाँ पे ये सब का मिलेगा। अभी आपको पता होगा कि ऐसे नॉर्मली अगर आप आधार सेंटर लेंगे तो आपको नहीं मिलेगा। मार्केट में कहीं भी खोलने के लिए आधार सेंटर आपको नहीं मिलेगा। मार्केट में कहीं भी आप चले जाइए तो आधार सेंटर आपको नहीं दिखेगा। लेकिन वही चीज़ें अगर आप सीएससी आईडी लेकर और उसके बाद आधार सेवा केंद्र खोलते हैं तो वहां पे आपको इतने सारे सर्विस देखने को मिलेंगे और उसके साथ ही साथ आपको आधार का भी काम यहाँ पे मिल जाती है। मतलब कि प्लस पॉइंट आपका हो जाता है सीएससी आईडी भी, जहाँ पे जितने भी गवर्नमेंट सर्विस है, प्राइवेट सर्विस है, वो सभी सर्विस का आप यूज कर ही सकते हैं और साथ ही साथ आप यहाँ पे आधार का भी काम कर सकते हैं। ठीक है, आधार का काम बहुत सारे लोग करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको इसलिए आधार का काम नहीं मिलता है क्योंकि मतलब अभी बैंक में मिल रहा है, चाहे मतलब पोस्ट ऑफिस में मिल रहा है, चाहे ब्लॉक में मिल रहा है, लेकिन ऐसे नॉर्मली आपको नहीं मिल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पे भी आपको दिखा देते हैं सीएससी ई गवर्नमेंट सर्विस, मतलब कि सीएससी वाले को आधार सेंटर मिलेगा। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सीएससी वाले को नहीं मिलता है, सीएससी वाले को मिलता है आधार सेंटर। बहुत सारे जगह जाके देख लीजिएगा, सीएससी वाले को आधार सेंटर मिलता है। ठीक है, अब दोस्तों आपको सीएससी आईडी अगर आपके पास है, फिर आपको आधार सेवा केंद्र खोलनी है तो कैसे खोलेंगे। ठीक है, इसके लिए सबसे पहले आपके पास एक सीएससी की आईडी होनी चाहिए और आपके पास दो सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये दोनों सर्टिफिकेट जब तक आपके पास नहीं रहेगा तब तक आप आधार सेवा केंद्र नहीं खोल सकते। ठीक है, पहला आपका यहाँ पे होता है I I B F, I I B F. ठीक है, ये सर्टिफिकेट आपको पहले लेना होगा। जब तक ये सर्टिफिकेट आप नहीं लेंगे तब तक आप सीएससी से आधार सेंटर नहीं खोल सकते। ठीक है, तो यहीं से आपका मतलब अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस जो है वो यहीं से आपका होता है। अप्लाई यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप एग्जाम नॉन मेंबर पे क्लिक करेंगे और यहीं से आपको फॉर्म भरना होगा, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। तब आपको यहाँ पे एक और सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ती है जो होता है आधार सर्टिफिकेट, ठीक है। डायरेक्ट आप लिखेंगे double A D H A R, ठीक है, यहाँ पे आधार एग्जाम, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही आप आधार एग्जाम लिखेंगे तो फर्स्ट में ही आपका आ जाएगा N S E I T exam dot com, ठीक है। मतलब कि N S E I T के तरफ से आपका एक एग्जाम होता है और उसी के तहत आपको यहाँ पे एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड होती है, ठीक है। सर्टिफिकेट कैसा होता है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, सर्टिफिकेट इस प्रकार का होता है, जहाँ पे आप देखेंगे तो पहले आपका यहाँ पे आपका फोटो लगा होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सर्टिफाइड के जस्ट नीचे आपका नाम होता है कि आप सर्टिफाइड हो चुके हैं आधार सेंटर खोलने के लिए, उसके लिए एक सर्टिफिकेट है। जैसे कि कहीं भी गवर्नमेंट जॉब या प्राइवेट जॉब कहीं भी जॉब कीजिएगा तो वहाँ पे आपको सर्टिफिकेट इसलिए माँगता है कि सही में आप पास आउट है कि नहीं और आपके अंदर नॉलेज है कि नहीं। देखिए प्लस पॉइंट सीढ़ी पर चढ़ने के लिए सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ती है और उसके बाद ही आपसे कोई क्वेश्चन करेगा, ठीक है। तो यही है। तो यहाँ पे जब आपके पास ये सर्टिफिकेट रहेगा उसके बाद ही आप आधार सेंटर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास ये सर्टिफिकेट नहीं रहेगा तो आप आधार सेंटर के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। इसी वीडियो में मैं पूरी जानकारी दूंगा कि आपको सर्टिफिकेट लेना कैसे है, आप पास आउट होंगे कैसे, ठीक है, ये सब कुछ हम बताएंगे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले होम पे आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्रिएट यूजर पे जाके आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेनी है। यहाँ पे सब कुछ बताया गया है, how to apply में जाएंगे, हिंदी इंग्लिश जो भी में आप कंफर्टेबल है यहाँ पे क्लिक करके आप पढ़ सकते हैं कि मतलब कैसे कैसे अप्लाई करना है, ये सब कुछ यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। अब दोस्तों ये सब कुछ आपके पास दो सर्टिफिकेट हो जाता है, एक आई आई बी एफ का और दूसरा आधार एग्जाम वाला, ठीक है, जो एन एस ई I T के तरफ से मिलता है, ठीक है। उसके बाद अब आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे सबसे पहले सर्च करना है सी एस सी बैंकिंग, ठीक है। यहाँ पे जब C S C banking search करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं सी एस सी बैंकिंग, यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे दोस्तों देखेंगे C S C bank Mitra dot in, यहाँ पे फर्स्ट में ही आपका आ जाता है सी एस सी बैंक मित्रा, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जब आप देखेंगे कि bank Mitra portal has merged with the new BC onboarding portal, ठीक है। ये जो पोर्टल है ये बीसी मतलब बिजनेस क्रॉसपॉन्डेड पोर्टल है, ठीक है, बैंक क्रॉसपॉन्डेड पोर्टल है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बैंक आईडी लेने के लिए सबसे पहले, क्योंकि बैंक से ही आपको आधार सेंटर मिलता है, आप आस पास में भी देखेंगे तो बैंक से आधार सेंटर ही मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जब आप देखेंगे तो यहाँ पे क्लिक here का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद डायरेक्ट आप यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे जब आप आएंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिलता है, पहला मिलता है अप्लाई और दूसरा मिलता है चेक स्टेटस का, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ से अप्लाई नहीं करना है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि यहाँ से अप्लाई करते हैं, यहाँ से आपको अप्लाई ही नहीं करना है। यहाँ से जब आप अप्लाई करेंगे तो, तो आपका बैंकिंग के लिए अप्लाई होता है नॉर्मली। और जैसे कि अगर आपको आधार सेंटर लेना है तो इसके लिए आपको यहीं से अप्लाई होगा, ठीक है। कैसे अप्लाई होगा, ठीक है, यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे एक अप्लाई फॉर मोर सर्विस, यहाँ पे आपको ये सभी सर्विस को देखना है सबसे पहले कि यहाँ पे अप्लाई हम कैसे करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अप्लाई फॉर मोर सर्विस पे आप क्लिक करेंगे। जब यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो थोड़ा देर आपको यहाँ पे वेट करना होगा, ठीक है। यहाँ पे जब आप आएंगे तो यहाँ पे सेलेक्ट योर सर्विस, मतलब कि आप यहाँ पे बैंकिंग आईडी जब लेंगे तो उसमें सबसे ज़्यादा आपको कौन सी सर्विस का यूज करना है ये आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे आधार का काम करना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आधार लिखा हुआ है और यहाँ पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद जिन लोगों को, जैसे कि कुछ लोग ऐसे हैं जो बी टू सी सर्विस मतलब बिजनेस टू सिटीजन वाली सर्विस का यूज करते हैं, कुछ ई सर्विस का यूज करते हैं, कुछ यहाँ पे एजुकेशन से रिलेटेड काम करते हैं, कोई स्किल से रिलेटेड काम करते हैं, कोई मतलब रेलवे टिकट बुकिंग ये सब का काम करते हैं, ठीक है। तो हमें यहाँ पे सिर्फ आधार का ही काम करना है, तो यहाँ पे हम आधार पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें सबमिट का ऑप्शन मिलेगा। सबमिट से पहले दोस्तों बता दें कि आपको ये सर्विस और आधार सेंटर उसी टाइम मिलेगा जब आपके पास मतलब दोनों सर्टिफिकेट होगा, तभी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आई आई बी एफ का सर्टिफिकेट और दूसरा होता है Aadhaar N S E I T की तरफ से जो सर्टिफिकेट मिलता है, उसके बाद ही आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों अप्लाई कैसे करना है, तो यहाँ पे आपको करना है सबमिट, ठीक है। जब यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे नाम आ जाता है और यहाँ पे सक्सेस भी लिख के आ जाता है, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए, और उसके बाद डियर मतलब आपका नाम, और उसके बाद देखता है कि thank for selecting the service, मतलब आपने सर्विस को सिलेक्ट किया इसके लिए थैंक्स, ठीक है। Our team will connect your soon, reference number आपको इतना, ठीक है। मतलब कि जो क-, मतलब टीम है, ठीक है, जो वेरीफाई करती है कि यहाँ पे आधार सेंटर के लिए अप्लाई किए हैं, बैंकिंग के लिए अप्लाई किए हैं, तो वो आपके पास आएंगे और आपसे जैसे कि जहाँ पे भी आपका दुकान होगा वो आपका एड्रेस पहले ही रहता है CSC ID में, ठीक है। तो वहाँ पे वो मैपिंग भी रहती है, तो वहाँ पे आप आएंगे वो और आपका पूरा मतलब डिटेल्स लेंगे और वेरीफाई करेंगे कि सही में आधार सेंटर खोलने के लिए आपके पास जगह है कि नहीं, आपके पास सामान है कि नहीं। तो अभी आपको सामान नहीं लेना है, सबसे पहले यहाँ पे आपको अप्लाई कर लेनी है, ठीक है। आधार में जो जो मशीन लगती है उसका अभी सामान आपको लेना ही नहीं है, ठीक है। वो तब लीजिएगा जब आपको आधार सेंटर मिलने का हो जाएगा कि हम अभी अभी आधार सेंटर मिल रहा है, तब आपको सामान ये सब कुछ लेना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस मैंने बताया है कि कैसे आपको अप्लाई करना है। अगर आपके पास सीएससी की आईडी है तो आधार सेंटर आपको बहुत आसान तरीके से और बिल्कुल फ्री में मिलती है, कोई भी चार्ज आपको देने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल फ्री में आप आधार सेंटर खोल सकते हैं। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।